Lesson number 8, equations reducible to quadratic form. इस लेसन के अंदर हम टाइप नंबर 4 को डिस्कस करेंगे। एक खास किस्म की इक्वेशंस होती हैं जिन्हें कहते हैं एक्सपोनेंशियल इक्वेशंस। उनके अंदर इस तरह से होता है कि कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल आ रहा होता है। जैसे ये एग्जांपल देखें, ऐसी इक्वेशन जिनके अंदर a power x आ जाए, b power y आ जाए, 2 पावर x आ जाए, 3 power y, 5 power z and so on. ये क्वेश्चन है एक्सरसाइज का और ये भी एग्जांपल है। देखें पहली एग्जांपल जो लिखी है 2 power x plus 64, multiplication का सिंबल है dot 2 power minus x minus 20 equal to 0 और 3 power two x plus two equal to 12 into 3 power x minus है 3, 4 into 2 power two x plus 1 minus 9 into 2 power x plus 1 equal to 0। Exercise 1.3 question number 14, solve 2 power x plus 64 multiply by 2 power minus x minus 20 equal to 0। Exponential equation को किस तरह से डील करना है आपने और उनको किस तरह से टैकल करते हुए क्वाड्रेटिक में लेकर जाना है, मैं इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन में एक्सप्लेन करूंगा। आइए इसको सॉल्व करते हैं। ये खास फॉर्म आपने माइंड में रखनी है, ये नाम आपके जहन में होना चाहिए, एक्सपोनेंशियल इक्वेशन, कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल। तो यहाँ आप देख रहे हैं कांस्टेंट की पावर में वेरिएबल कैसे आया हुआ है, 2 पावर एक्स, तो ये एक्सपोनेंशियल इक्वेशन है। देखें इसका सॉल्यूशन देखें जरा, देखें इसको लिख सकते हैं 2 power x plus 64 over 2 power x minus 20 equal to 0। वजह यह है कि 2 पावर लिखा हुआ है अगर माइनस एक्स तो वो हो जाएगा 1 ओवर 2 पावर एक्स हो जाएगा। अच्छा, इसके अंदर लेट करेंगे, इसको से सॉल्व करेंगे। स्टेप 1 देख लेते हैं। Let y is equal to 2 power x, तो ये जो इक्वेशन गिवन है ये बन जाएगी y plus 64 over y minus 20 equal to 0। देखें इसको जब हल करेंगे तो y LCM आएगा, तो y square plus 64 minus twenty y, ये y हमने एलसीएम लिया है इक्वल टू ज़ीरो। अब क्या होगा, y उठा के उधर ले जाएं तो इसको लिखेंगे y square minus twenty y plus sixty four, zero into y करेंगे तो ये आ जाएगा y square minus twenty y plus sixty four equal to zero. तो ये हमने गिवन एक्सपोनेंशियल इक्वेशन को क्वाड्रेटिक फॉर्म में रिड्यूस कर दिया। अब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इन y, इसको हम सॉल्व करेंगे। इसके अंदर भी mid term break method apply करेंगे। तो देख लेते हैं कि यहाँ देखें, ये देखें यहाँ पर वन है और यहाँ सिक्सटी फोर है। तो ऐसा करते हैं कि वन को मल्टीप्लाई करें सिक्सटी फोर के साथ तो ये आ जाएगा सिक्सटी फोर। और हम ये बात जानते हैं कि सिक्सटीन इंटू फोर भी क्या होता है सिक्सटी फोर, और सिक्सटीन प्लस फोर क्या होता है twenty, minus sixteen into minus four भी क्या होता है प्लस सिक्सटी फोर। लेकिन इन दोनों को जब ऐड करेंगे माइनस सिक्सटीन माइनस फोर तो यही हमारा डिजायर्ड नंबर है माइनस ट्वेंटी। इसको ब्रेक कर दें, y square minus four y minus sixteen y plus sixty four equal to zero. तो यहां से क्या आ जाएगा देखें, y कॉमन आएगा तो ये आएगा y माइनस फोर, और यहां से माइनस सिक्सटीन कॉमन आएगा तो इधर भी आ जाएगा हमारे पास y minus four equal to zero. यहां पर आपने बात माइंड में रखनी है, mid term break method apply किया है, y minus four y minus sixteen equal to zero. तो y minus four equal to zero, y minus sixteen equal to zero, यहां से भी दो वैल्यूज आ जाएंगी, y इक्वल टू फोर और y इक्वल टू सिक्सटीन। अभी हमने इसको y के लिए ऐसे सॉल्व किया तो y की दो वैल्यूज आ गई। अब y हमने क्या पुट किया था, टू पावर x। अब हम उसको बैकवर्ड रिप्लेस करेंगे, बट y तो था हमारे पास टू पावर x था। सो अब हम परफॉर्म करेंगे step number two, put y is equal to two power x दिस इंप्लाइज, तो पहली जो वैल्यू आपने रखी हुई है वो क्या है, देखें y इक्वल टू फोर, तो ये फोर आ जाएगा एंड टू पावर x क्या आ जाएगा सिक्सटीन। अब इन तरह के सवालों को सॉल्व करने का आसान तरीका ये होता है कि अगर टू पावर x है तो कोई भी नंबर राइट हैंड साइड पे है उसको भी टू वाली फॉर्म में लेकर आए। अगर थ्री पावर x है तो थ्री वाली फॉर्म, अगर फाइव पावर x है तो फाइव वाली फॉर्म। यहाँ टू पावर x है तो हम फोर और सिक्सटीन को टू की फॉर्म में लिखेंगे। बड़ा आसान है ये, देखें two power x two power two and two power x two power four, sixteen होता है टू पावर फोर। तो यहां से कंपेयर करें दोनों तरफ तो x की वैल्यू आ जाएगी टू और यहां से x की वैल्यू क्या आ जाएगी फोर। तो हमारे पास जो सोल्यूशन सेट होगा वो आ जाएगा टू एंड फोर। आप देख रहे हैं टू पावर एक्स सिक्सटीन आ गया, तो सिक्सटीन होता है two into two into two into two, तो टू पावर फोर आ गया। तो हमें एक एक्सपोनेंशियल इक्वेशन गिवन थी, उसके अंदर हमने ये किया कि उसके अंदर हमने एक नया वेरिएबल इंट्रोड्यूस करवाया y। तो फिर हम हमारे साथ ये हुआ, सिंप्लीफाई करने के बाद हमारे पास इक्वेशन आ गई Quadratic Equation इन y, उसको सॉल्व किया, y की दो वैल्यूज आ गई, उनको फिर हम x में लेकर गए, इस तरह से आंसर आ गया।